सद्गुरू इन शब्दों में महाशिवरात्री की महिमा को बताते हैं एक साल में बारह वद तेरह शिवरात्रियां होती हैं चंद्र चक्र में आने वाली सबसे अंधेरी रात को शिवरात्री कहते हैं माघ महीने में आने वाली इस शिवरात्री को महाशिवरात्री कहते हैं क्योंकि इस रात मानव शरीर में उर्जा सहज ही उपर की और चड़ती है कोई भी इंसान, चाहे वो ज्यानी हो या अज्यानी संत हो या पापी, कोई रिशी हो या फिर ठग अगर वो अपनी रीड सीधी रखकर इस दिन सचेत और जागरुक रहे तो वह अपनी पूर्णता की ओर कदम बढ़ा सकता है क्योंकि इस दिन ग्रह एक खास तरह से सीध में होता है मैं चाहता हूँ कि यह रात आप सभी के लिए सिर्फ जगे रहने वाली ही नहीं बलकि आपके भीतर एक जबरदस्ट जागरती की रात बन जाए यही मेरी कामना और आशिरवाद है महाशिवरात्री साधना महाशिवरात्री की रात के लिए खुद को तयार करने के लिए है यह रात जबरदस्ट संभावनाओं से भरी रात है कोई भी व्यक्ति जिसकी उम्र आट साल से ज्यादा है यह साधना कर सकता है यह साधना महाशिवरात्री से पहले लगातार 40, 21, 14, 7 या 3 दिनों तक कर सकते हैं साधना की अवधी के दौरान आपको कुछ निर्देशों का पालन करना है रात में 8-10 काली मिर्च के दाने, 2-3 बेल पत्र या नीम के पत्तों के साथ शहद में भिगो दें और मुठी भर मुंगफलियों को रात भर पानी में भिगो दें ये सुबह साधना के बाद खाएं अगर नीम या बेल पत्र उपलब्ध नहीं है तो नीम पाउडर की गोलियों का इस्तिमाल करें नीम पाउडर इशाशौपी.com पर उपलब्ध है दिन में दो ही बार भोजन करें पहला भोजन दोपहर बारा बजे के बात करें अगर आपको भूक लगे तो आप काली मिर्च, शहद, नीम्बू के रस को पानी में मिलाकर दोबारा पी सकते हैं सिगरिट, शराब और मानसाहरी भोजन से परहेज करें एक काला कपड़ा, पुरुष उपरी दाई बाहाँ पर और इस्त्रियां उपरी बाई बाहाँ पर पहने आप किसी भी काले कपड़े का इस्तिमाल कर सकते हैं पर इस कपड़ी की लंबाई 12 इंच और चोड़ाई 1 इंच होनी चाहिए साधना करने वाले लोग काले कपड़े का खुद प्रबंध कर सकते हैं सिर्फ सफेद या हलके रंग के कपड़े पहने कृपया दिन में दो बार हर्बल स्नान पाउडर से स्नान करें इन बिंदूओं पर विभूती लगाएं अगन भौहों के बीच में विशुद्धी गले के गड़े में अनाहत पसलियों के जुड़ने की जगे के ठीक नीचे और मनी पूरक नाभी के ठीक नीचे साधना की दैनिक विधी इस प्रकार है खाली पेट शिव नमसकार के बारा चक्र करें शिव नमसकार को आप इंटरनेट से सीख सकते हैं शिव नमसकार ये साथ आसनों की श्रिंखला है अब वे तीन चक्र करेंगे कृपया ध्यान दें शिव नमसकार अम्नमस्युआएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएए अब हम सातों आसनों को एक के बाद एक निर्देशों के साथ देखेंगे. अपने पैरों को लगभग कंधों जितनी दूरी पर रखें और एक दूसरे से समानान तर रखें. अपने हाथों को नमस्कार की स्थिती में लाएं. अंगुठों के पोर मोड लें और अनाहत पर दबाव डालें. पसलियों के मिलने की जगे से लगभग आधा इंच नीचे नरम बिंदु का अनुभव करें. आँखें बंध होनी चाहिए. ये शुरुवात की स्थिती है. एक, नमस्कार बनाए रखते हुए अपने हाथों को फर्ष से 45 डिगरी का कोण बनाते हुए आगे लाएं और उपर ले जाएं. अपने शरीर को पीछे की ओर धनुष की तरह खीचें. आपका शरीर पूरी तरह खिंचा होना चाहिए. दो, नमस्कार बनाए रखते हुए नीचे जुकें और बाहों को पूरी तरह सीधा रखते हुए फर्ष को छुएं. अपने घुटनों को जितना हो सके उतना सीधा रखें. तीन, उकडू होकर बैठ जाएं और नमस्कार को अपनी छाती तक खीच लें. चार, दान्त पीशते हुए शिव बोलें. और साथ ही हाथों को जितना हो सके उतने तनाव के साथ सीधे बाहर की ओर ऐसे धके लें. जैसे आप पहार धकेल रहे हों. 5. दान्त पीशते हुए और हवा अंदर की ओर खीचते हुए. हाथों को वापस छाती तक ऐसे ले जाएं जैसे आप पहार खीच रहें हों. 6. खड़े होने के साथ साथ बाहों को बाहर की ओर खीचें और उपर उठाएं. एक बार फिर से नमस्कार बनाये रखते हुए अपने शरीर को धनुष की तरह पूरी तरह पीछे खीचें. 7. बाहों को नीचे लाते हुए शुरुवात की स्थिती में वापस आएं और एक बार आम नमस्षिवाय बोलें. आम नमस्षिवाय अब हम फिर से शिव नमस्कार को निर्देशों के साथ देखेंगे. अपने पैरों में लगभग कंधों जितनी दूरी रखते हुए खड़े हो जाएं. अपने हाथों को नमस्कार की स्थिती में लाएं. अंगूठों के पोर से अनाहत को दबाएं. आखें बंद एक, नमस्कार बनाए रखते हुए अपने हाथों को बाहर की ओर खीचें हाथ उपर उठाएं अपने शरीर को धनुष की तरह, पूरी तरह खीचें दो, नमस्कार बनाए रखते हुए नीचे जुकें और पूरी तरह से सीधी बाहों के साथ फर्ष को छुएं तीन, उकडू होकर बैठें और नमस्कार को छाती तक खीचें चार, दान्थ पीशते हुए शिव बोलें और साथ ही हाथों को जितना हो सके उतने तनाव के साथ सीधे बाहर की ओर ऐसे धकेलें जैसे आप पहाड धकेल रहे हो शिवा पांच, दान्थ पीशते हुए और हवा अंदर की ओर खीचते हुए हाथों को वापस छाती तक ऐसे ले जाएं जैसे आप पहाड खीच रहे हो छे, खड़े होने के साथ साथ बाहों को बाहर की ओर खीचें और उपर उठाएं एक बार फिर से नमसकार बनाए रखते हुए अपने शरीर को धनुष की तरह पूरी तरह पीशे खीचें साथ बाहों को नीचे लाते हुए शुरुवात की स्थिती में वापस आएं और एक बार आउम नमस शिवाए बोलें अभ्यास के बाद कृपया आँखें बंद करके पालती लगा कर तब तक बैठें जब तक की सांसें स्थिर ना हो जाएं अब हम इसे धीरे धीरे निर्देशों के साथ करेंगे कृपया खड़े हो जाएं अपने पैरों को लगभग कंधों जितनी दूरी पर रखें और एक दूसरे से समाना अंतर रखें अपने हाथों को नमसकार की स्थिती में लाएं अंगूठों के पोर मोड लें और अनाहत पर दबाव डालें पसलियों के मिलने की जगे से लगभग आधा इंच नीचे नरम बिंदु का अनुभव करें आंखें बंद होनी चाहिए ये शुरुवात की स्थिती है एक नमसकार बनाए रखते हुए अपने हाथों को फर्ष से 45 डिगरी का कोण बनाते हुए आगे लाएं और उपर ले जाएं अपने शरीर को पीछे की ओर धनुष की तरह खीचें आपका शरीर पूरी तरह खीचा होना चाहिए तो नमसकार बनाए रखते हुए नीचे जुकें और बाहों को पूरी तरह सीधा रखते हुए फर्ष को छुएं अपने घुटनों को जितना हो सके उतना सीधा रखें तीन, उकडू होकर बैठ जाएं और नमस्कार को अपनी चाती तक खीच लें चार, दात पीशते हुए शिव बोलें और साथ ही हाथों को जितना हो सके उतने तनाव के साथ सीधे बाहर की ओर ऐसे धकेलें जैसे आप पहाड धकेल रहे हो शिवा पांच, दात पीशते हुए और हवा अंदर की ओर खीचते हुए हाथों को वापस चाती तक ऐसे ले जाएं जैसे आप पहाड खीच रहे हो छे, खड़े होने के साथ साथ बाहों को बाहर की ओर खीचें और उपर उठाएं एक बार फिर से नमसकार बनाए रखते हुए अपने शरीर को धनुष की तरह, पूरी तरह पीछे खीचें साथ, बाहों को नीचे लाते हुए शुरुवात की स्थिती में वापस आएं अम नमस्षिवाय बोलें। अम नमस्षिवाय अभ्यास के बाग कृपया आँखें बंद करके पालती लगाकर तब तक बैठें जब तक की सांसें स्थेर ना हो जाएं। कृपया अपनी आँखें खोलें। अगर ये अब भी मुश्किल है और आप पैरों को थोड़ी दूर रख कर शिव नमस्षिवाय नहीं कर पा रहे हैं, तो आप एक इंच की मोटाई का लकड़ी का टुकड़ा या कुशन अपने एडियों के नीचे रख कर उन्हें उंचा उठा सकते हैं। एक बार उकडू आसन में आने के बाद अगर आप आसानी से खड़े नहीं हो पा रहे हैं, तो नमस्कार बनाए रखते हुए, अपने हाथों का सहारा लेकर फर्ष को नीचे धके लें और खुद की खड़े होने में मदद करें। अगर ये अब भी काफी न हो, तो आप एक खंबे को सहारे की तरह इस्तिमाल करके उठ और बैट सकते हैं। चोट या उम्र के कारण अगर आप अब भी सहारे के साथ भी अभ्यास नहीं कर पा रहे हों, तो आप कुर्सी में बैट कर ये अभ्यास कर सकते हैं। साधना की दैनिक विधी इस प्रकार है। खाली पेट शिव नमसकार के बारा चक्र करें। सर्वेभ्यो मंत्र का तीन बार उचारन करें। आं सर्वेभ्यो देवेभ्यो नमहा। आं पंच भूताय नमहा। आं स्री शत्गुरुवे नमहा। आं स्री पृत्विये नमहा। आं माधियोगिष्वराय नमहा। आं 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 इसे दिन में एक बार सूर्यास्त के बाद या सूर्योदे से पहले करना है। शिव नमसकार और मंत्रो चारन के बाद पत्तों को चबाएं। काली मिर्च को नीम्बू के रस में मिला कर खा लें। और मूंगफली भी खा लें। ये सुनिश्चित करें कि आप अपनी नियमित साधना जैसे शांभवी महमुद्रा ये सब खाने से पहले कर लेते हैं। शिव नमसकार अभ्यास के बारे में कुछ बाते हैं। गर्भवती स्त्रियां शिव नमसकार न करें। स्त्रियां अपने मासिक चक्र के दौरान शिव नमसकार कर सकती हैं। वे लोग जिने हरनिया की शिकायत है, कुशन या कुर्सी का इस्तेमाल करके शिव नमसकार के दूसरे रूपों का अभ्यास कर सकते हैं। एक बार सुबह और एक बार शाम को तेल का दिया जलाएं। अगर दिया उपलब्ध ना हो, तो आप मुंबत्ती का इस्तेमाल कर सकते हैं। योग योग योगी श्वराय मंत्र का सुबह और शाम में दिया जलाने के बाद बार बार उच्छारन करें। योग योग योगी श्वराय Öता भूता भूता बूता श्वराय काल काल काले श्वराय शिव शिव सर्वेश्वराय शंभू शंभू महा देवाय सबसे अच्छा ये होगा कि आप ये साधना चालिस मिनट के संध्याकाल के दौरान करें संध्याकाल सूरियोदे और सूरियास्त के 20 मिनट पहले शुरू होते हैं और 20 मिनट बाद खत्म हो जाते हैं संध्याकाल का समय पांच चालिस से छे बीस सुबह और शाम इस साधना का महा शिवरात्री के दिन समापन होगा आप समापन प्रक्रिया इशायोग केंदर में या किसी स्थानी इशा केंदर में कर सकते हैं या फिर अपने घर में ध्यान लिंग की फोटो के सामने कर सकते हैं साधना का समापन इस प्रकार करें जागरण में रहना जरूरी है इसका मतलब पूरी राद जागना जरूरी है योग योग योगी श्वराय मंत्र का 112 बार उच्चारण करें पैसों या भोजन के जरूरत मंद तीन लोगों को कुछ भेंट करें एक बेल पत्र या नीम पत्र या फिर तीन या पांच पत्तियों वाला पत्ता ध्यानलिंग को चड़ाएं अपनी बाह से काला कपड़ा उतार दें और इसे ध्यानलिंग के सामने नंदी के पास पान दें वे लोग जो इस प्रक्रिया को स्थानी केंद्रों या घर पर कर रहे हैं, काले कपड़े को जला दें और राख को अपनी उपरी बाहों और टांगों पर लगा लें.